किस तरह की चर्चा हुई है और क्या कुछ अब अगामी रहने वाला है वारता आप से अभी तक नहीं हुई है देखिए यह तो जो मारी आपस में मिटिंग होती रहती है पांचो एस्टेशन गी आज मुने साड़े तीन में मिटिंग रखी थी तो उमने हमारी आगी आगी की हज चाए कि क्या रहेगी उस पें क्या कुछ चठ्चा हुई है क्या कि अभी तक वारता आपको बुलाया नहीं है मंगर वारतक क्या लग 옆 अपने समय दिया है तो दोनों को बुलाया है है माने नियुक्य मंत्री से मारा नुरोध है कि किसी एंजियोस को वह एफिलेशन दे मान्यता दें ताकि वह जो है राजपति करम प्रशाइब भास इंग जिसको बोलते हैं वह जो यह मुद्धे हैं पूरे प्रदेश के करमचारी के मुद्धों को स और ये मुद्धेवी नंकी होती थी जैसे कि आपको पता है विदित है कि पूरे प्रदेश में कोई भी करमचारी नेता नहीं है और इसलिए पूरे प्रदेश के करमचारी कि हमारेको फोन आते रहे ये बहुत सारी कि वारे को पास उनका समर्थन आया है जिनको बाद में मारे मास अच्छी आपको प्लाएंगे कि इनका समर्थन आया है इस करके वारे को ये मुद्देव खाने पड़े अब गामी क्या रण नीति है क्या काले बिल्ले लगाकर प्रदर्शन आपका जारी रहेगा सत्र के दुरान क्यूंकि दो दिन का हलांकि भी बीच में समय है लेकिन चुटी वाले दिन है दोनों तो लग रहा है कि वारता के लिए सरकार बुलाएगी या बुलाना नहीं चाहती यह यह थो हमें नहीं मालूम सरकार का क्या रविया है बुलाना चाहती है नहीं बुलाना चाहती है उप्र करते हैं अपने मुद्धिद्ध के साथ रखेंगे लेकिन जैसे कि भूरबीम करेंगे पूरी निश्टा के साथ मानदारी के साथ काम करेगा ताकि कोई विगन ना पड़े यह मैं आपको चैनल के मादें से पताना चाहता हूँ कि वहारे मुख्य मंत्री भी बहुत ही परिश्रमी है सुबह नौ बजे आ जाते हैं शाम को नौ बजे जाते हैं तो मारा भी फर्स बन प्रेसलीज भी आया है जिसमें ये कहा गया है कि अगले महने फिर से वारता होगी इनके साथ और जो एरियर और डिये का मसला है वो सरकार के ध्यान में है और कोशिश रहेगी सरकार की कि इसको जल से जल जारी किया जाए इस तरह का स्टेटमेंट मुख्य मंत्री की तरफ से है जाता है एक बात आप उपता देना चाहते हूं अगर सरकार ने दोनों गुटों को बुलाया है कि यह भी इसी का प्रणाम है जो ने रोश्प्यक्त किया अन्यताइच तक सरकार ने इन दोनों गुटों को क्यों पूंदों नमबर दो जैसा कि आपने का कि महीने के बाद किस गुट को बैंगे यह तो इस पंस्पास्ट हो जाना जी था कि कि सब्सक्राइश को प्रदेश को सब्सक्राइब में जवाब दे चुका हूं उन्होंने यह भी बोला है कि अभी तक आपने कोई मुख्य मंत्री को मांग पत्र नहीं आया करमचारियों की तरफ से और एक दम से ही सरकार पर जो है क्या आपने मुख्य मंत्र से मिलें कोई मांग पत्र की बात मांग पत्र मुख्य मंत्र को सबस्ब्स मांग जाता है और आपके चैनल के मादें से काफी प्रिंट मीडिया में भी आया था कि हमने माननिय मुख्य सचिप को मांग पत्र नत्य सुत्रिय मांग पत्र सौंप रखाए जिसलिए मैं उनके अब जो व्यान होते ना उनका जवाब नहीं देना चाहता हूं कि लिए जो इस दे जो कि कुछ लोग थे उन्हों ने शायद उनको उनकी शब्द वली अच्छी नहीं लिगए हम उसके लिए चलो माफी मांग सकते हैं पर उनकी अपनी शब्द वलीग किया है और यह जो प्रकर्ण शुरूआ है कहा से शुरूआ है उन्होंने पहली अपनी जो प्रेस कॉन बसमें कहा था सच्छी वाले के पूरे प्रदेश के कर्मचारी लिए पैंसने के मुल्ग सबके लिए उन्होंने को स्टेटमेंट थी उन हमने था इसमें भी कटौती की जाएगी इसका क्या मतलब है कि उन्होंने धंकी महरे को पहले दी उसके बाद हमने अपना रोश्प्यक्त किया अब गुंडम वाली बोड़ रहे हैं सच्छी वाले के एपक्स ओफिस के लोगों को गुंडम वाली बोड़ रहे हैं कि गुंड हैं पूरे प्रदेश के कर्मचारियों के हैं मैं आपको बता देना चाहता हूं पूरे प्रदेश के कर्मचारियों के कितना रोश है यह जो अभी आपको लिस्ट गिनाई जाएगी रोज कम से कम आप मेरा उनको बोलेगा मेरा फॉन चेक आप सकते हैं कि मुझे कितने फॉन कर्मचारी को है पुरे पर्देश के कर्मचारी को लेकिन आपने कर्मचारि की भावना को हमने समझा तब में यह भी कहना है कि जो बत्ते हैं वह हम आधा करने को त्यार है विशर्टे कर्म चारी वीश्ट करते हैं यह जो बत्ते मिल रहे हैं वह 68 ml थीके जी मुझे नहीं मालूम या 68 ml को उनको पास सहमत्य पत्त है पहले यह पता है क्यों से प्यों त्यृट यह रहा है यह कम आदा करने को बमूर्ण पास सहक पेसासे अध्य पत्तर यह पूद किझेृच्ण करते हैं इसनfront at कई here कि आप नहीं कि साय जा रहा है कुछ बहुत है न earthly को कुई quality ले मंत्री किसी भी मलें नहीं इस ही नहीं कि प्याए है हम विया झाहिए ऑप सोची जैनकी के विखाओ में क्यूं वाले करमचारी हमने उस तरह के राज में तो यह हैं हमारी कोई ट्रांसफर जॉब तो है नहीं किसी के मकाव में हैं उनके उसका तो कुछ है नहीं अरे भई हमने आपको बार बार बोड़ रहा हूं हमने तो कोई अपने मुद्दे उठाये उसके साथ यह उठा दिया जब हमने पूरे पुर्देश के लोग आप देख लेजिए मेरा जब मैं कोई वाइट दी तो लाकों में आ रहे हैं उस पर यह कोई तो है कोई तो है करमच सब्सक्राइब कर देंगे किस तरह की व्यूजाइस पर मतलब शर्म आ रही बोलते हैं इस तरह की व्यूजाइब उसके बाप सुथ भी आज आज कहते हैं कि गुंदे मुवाली हम तो मतलब तभी ना इसमें छवी किसके खराब हो रही है माने नहीं मुख्यमंत्री को पता सब्सक्राइब कर रहे हैं इस तरह की जो भाषा का प्रियोग कर रहे हैं पर हम जो नहीं बोलना चाहिए हमने सोच लिया है हम शांती पूरव ताले बिल्ले लगाएंगे माने मुख्यमंत्री जी नहीं बुलाते में वारता के लिए और उसके बाद हम अपनी रणिती होने तो नीज़ी तो है नहीं क्या मिलेगा वो to सब को इंक लिए गाल मिलेगा लेकिन अगर करब शारिने वह कर देश कर रहे हैं वारे पर सब अंक熬 उम्मिदों के हैंकि अवह इस सब्सक्राइब करता हूँ जैसा कि आपको प्रधान जी ने बताया है हम 15 अगस्त से पहले मुख्य मंतरी साफ से मिले थे हम ने उसे अन्रोज भी किया था और कि आप दिये दे दो कुछ तो दे दो 15 अगस्त की सोगात हमने मांगी थी हम तो यह चाहते थे कि कम से कम अगर और एनाउस भी कर देते हैं भले ही ओ अक्टूबर पैडिन नॉंबर कर द जाएगा भले ही ओए दो मिन्हें बाद मिलेगा तो पूरे सचीवाले की ही क्या पूरे प्रदेश के करमचारियों को पूरे प्रदेश के पेंशनर को 15 अगस्त को बहुत थी लेकिन वो सब की उमीद तूट गई तो इसी तरह जो अमीद थी सचीवाले करमचारियों की वह उनका प्रेशर हमारे पर 15 अगस्त के बाद काफी पड़ गया कि क्यूंकि हमारे सचीवाले की काफी इसुज थे जो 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 नहीं हो रहे थे जिसमें की एक मुखे इसु में आप से शेयर करना चाहूंगा वह है वेकेंट पॉस्ट सचीवाले में अगर बात करें पूरे सभ कार चल सकती है अगर में क्लेरीकल केडर की बात करूं तो क्लेरीकल केडर में लगवख साड़ी 300 पॉस्टें खाली है हम काफी पहले मुखे मंत्री मुखद्र से मिलेवी थे 300 वह के बारे में तो उसक्त कैबिनेट में मेंटर गया भी था हमने कहा था कि कम से कम साड़े 500 को कर दी जाए लेकिन उसी तरह के मुद्दों की कारण जो है करमचारी में रोज था उनका हमारे पर प्रेशर था इसलिए हमको आंदोलन का रास्ता प्लाना पड़ा हमने 21 तारी को जनल हाउस एनाउस किया जब हमने एनाउस किया उसमें हमारे डिय और एरियर के मुद्दे तो उससे जो क्या हुआ कि पूरे प्रदेश के करमचारी जो है हमारे समर्थन में आ गए हमें उमीद नहीं थी हमने तो सच्वाले का अंदोलन आरम किया था तो मैं कुछ जो मेरे पास लिस्ट है कुछ भी निकालने के लिए जो मैं थोड़ी सी लिस्ट लाया हूं निकालके ज जो जो जी जिनके हमें समर्थन मिले हैं जो जिनका समर्थन हमें है एच पी जो गवर्नर हाँ सेक्रेट है उनके करमचारी को हमको समर्थन प्राप थे पब्लिक सरिस्क्विशन के करमचारी को हमको समर्थन प्राप थे लोका कारेले का पूरा समर्थन प्राप थे स्टेट और सचीवाले का समर्थन प्राप्थ है कि मंजब प्रदेश स्कूल लेक्टर र्यस्ट्रेशन का समर्थन प्राप्थ है लेक्ट्र करेंगों प्रतिनी इसमले किसे आज लेक्षट की दियानवन नहीं मैं कर रहें सिंगे ہं आज आज प्रतिनीस मी गिनारा किा चलू अब एसा है कि कहां किनारा कियों किनारा किया किनरों वह सकता बरमारे पास अब किनारा करने का कुछ और कारण भी हो सकते हैं कि करमचारियों को बांटने की कोशिश करें क्योंकि सरकार की हमेशा नीती यही रही है कि बांटो और राज करो जिस तरह मतलब अंग्रेजों की पॉल्ट से थी ना फूल डालो राज करो वही पॉल्ट सी लगबग हर सरकार की होती देखो आप पिछले अगर इतियास में देखें तो एंजी इसको दो तीन साल तो मानेता देने में निकाल देते हैं और अब यह हम प्रेजेंट गवर्मेंट के अगर बात करें तो इसमें भी लगबग 19 महीने का समय जो है सरकार ने गमा दिया है जिसमें उन्हें मानेता किसी को नदी है हमें नहीं मान जूस मर्दी को मानेता दें लोग को दें प्रदीब को दें लेकिन जल्द से जल्द मानेता दें मानेता देने सी होगा कि कम से का हम को जो स्टेट के इस हुए हैं वह हमारे वो उठाट आएंगे हम अपन बड़े स्था क्वेश्टन किया कि यह नहीं मालूम कि इनको बुलाया गया है कि खुद है यह शायद आप लोग उनको मालूम होगा तो इसका हमकुमनी मालूम है लेकिन हम चाहते हैं कि अगर बुला लिया गया तो बहुत अच्छी बात है अगर वह हमारे आंदोलन का मामले को उठा सके आगर मैं कहना जो जो जूड़े हैं स्ट्रेशन के उनसे नाम बताता हूं एच्पी स्टेट मिनिस्ट्र स्टाफ एस्सेशेशन हेल्थ फेमिली वेलफियर डिपार्टमेंट ठीक है जी राज के सीनवी अध्यापक संग हिमाचल प्रदेश जुनियर ऑफ प्रदेश राज पत्रित करमचारी सेवाई महा संग जलशक्ति भाग घिमाचल मेडिकल ऑफिसर एस्सेशेशन हिमाचल प्रदेश राज के चतुर्थ चिर्मचारी महा संग और इक मेरप आप इस में नैए हमारे इसका लेटर नहीं हाया राज किया ध्यापक संग आप पता पूरे हिंदुस्तान में सच्चिवाले का अपना केटर होता है तो यहां पर कैसे बना देंगे तभी मैं कहता हूं मुझे नहीं देना उनकी बातों देखा देखाव नहीं परदेश है पूरे चलिख और यहां के आर आरेनपी रूल अलगे होते हैं पूरे प्रदेश में जो ग्रेटवन एक्सों कुछ है उन यहां पर इपटी सक्टी यह एंडर सक्टी अटीशन सक्टीव जूएंट सक्टीश क्या करें ऐसी यह से वह देंगे क्या चाहित है स्टेटमेंट यह उनका जवाब ही देना भी मुझे अच्छा की गीतपवी और यह झौण कि आप सब्सक्राइब करते हैं कि आप को सुनने के लिए हैं कि क्या मंत्री जी हमारे कोई नी आधर्णी है यह प्रदेश को नat तो हमारे सभी भाई बंदू कर्मचारी उसमें सबसे ज्यादा जो हमारे क्रमचारी लोग होते हैं जो इलेक्षन बढ़ बाग लेते हैं और सरकार को चुनकर लाथ थे हमारे मिनिस्टर वात हैं एकिकिना इनका इनका रिगाड करते हैं और आये तो बहु लाएं और हमें का स्वागत कि हो जाता एक यांना तो तो उससे थोड़ा सपर्वोख हो जाता है आदमी तो कुछ शब्द निकल जाते हैं तो उसके लिए शमा भी मांग लेते क्योंकि बड़े हैं यह लोग हमसे उमर में भी बड़े हैं कोई बात में छोटे बच्चे होते हैं जासे घर में हो जाती यह बात लड़ाई जगड़ा है सची वाल लेगा वह पूरा वातावरण जो है एक अच्छा जैसा हमारा होता है वह बना रहे हैं और इसमें कोई इस तरिक्ये की प्रतिक्रियत नहीं होनी चाहिए कि ऐसे जगड़े बढ़ जाएंगे और हम जगड़ा करने के लिए थोड़ी आए हम लोग तो इनके अप है जो हमारे की बात है यह पूरे स्टेट का मसला है हम तो चाहते हैं कोई आए नेता आए और वो अपनी जिम्मेवारी को निभाए क्योंकि स्टेट के पूरा भार होता है तो सची वालने की अपने ही बहुत मुद्दे हैं लेकिन फिर भी चलो बात किये को गलत बात नहीं क है यह कर्मचारी की आवाज है जो हमने चारों तरफ से जीनों ने भी बोला था हम इस आवाज को उठाने की कोशिश की है कोई ऐसा हमारा कोई जगडा या कोई ऐसी चीज नहीं है और हम नहीं चाहते कि इस तरिके से मंद्दीजी को छोटी सी बात इतना बड़ा इसको कौए बड़ेत्य दिल बड़ा रखे और हमारे को सुने मंक्री मुझरी महुदे से भी मेरा नुवेधन रहीता है कि मोशिश की की मत्रिवाज को रहा हमारी परिबवार मेमें कि चीज़े बार बार करें तो इससे ज़्यादा तो मैं आपको और कुछ नहीं चाहूंगी ना कि हमारे अमर्जी नहीं यह बात करना चाहिए कि अब आज जो मंत्री मोहदे दुरा हमारे महास्न के प्रति क्रिया दी गई मैंने कल भी प्रेस वार्ता के दुरान यह बात कही थी मानिया मंत्री मोहदे संबेधानिक पर बैठे हैं भाषा हमारी नीच हो सकती है कि शायद क्यूंकि करमचारी एग्रेसिव है काफि समय से इं पर देखिए लेकिन मंत्री मोहदे ने आज फिर वो दोरा दिया कल मैंने कहा था मैंने बड़े संख्षेप में प्रैस वारता की थी कि मंत्री मोहदे आपको शोवद नहीं देती क्योंकि महामईम राजयापाल के सामने आपने शफ्त पत्तर पड़ा है उसमें कुछ शबद है मैं नहीं जाना चाता डिटेल में कि मंत्री मोहदे रोज रोज इसको बार भार अच्पर शोवाद नहीं है अव्य हमारे वारे में आपने कहा गुंडे मवाली यह शबद भी संबैदानिक नहीं है कहा गया 45 पाँवदका मुदे महदे 45 नहीं है आपने हजूम देखा गेट केमरे से नहीं देखा हुगा दुनिया ने देखा पूरे प्रदेश ने देखा पूरे प्रदेश के करमचारियों को हमें फ्रोन आए हर जगा से हमें समर्थन मिल रहा है मुझे लगता है अभी तो प्रिंट भी कम निकले हैं शायद 25-35 जो करमचारी संग है और हमारे सिवर्म करमचारी सरकार के साथ है तो देख लीजिए जिस तरह की आपकी भाषा है मंत्री मोदे मैं फिर कहूंगा कल वाली जो प्रेस वारता है उसी को फिर दुड़ाऊंगा कि इसे इस चिंगारी को ज्वाला मुखी ना बनाएं बनाएंगे अक्रोष प्रदेश के करमचारियों और पैंशनरों में अक्रोष है तो इसके लिए सरकार जिम्मेबार होगी मंत्री मोदे का मुझे यह नहीं पता लग रहा है एक कि यह सरकारी अधिकारी कोंग का ब्यान है या निजी ब्यान है यह तो वह जाने वाकि हम ज्यादा मंत्री मोदे के बारे में नहीं कहना चाहते कि रोज रोज एक दो दो प्रेस बाता कर रहे हैं कुछ ना कुछ शायद हमारे अंदर फूट डालने कोशिश करें मोदे मंत्री मोदे करमचारी एक है एक था एक रहेगा जैसा कि नोने कहा न और शायद उनकी कल बिलासपूर में बैठे थी उसमें उनका निर्ने हुआ है कि हम पूरे जो बढ़ चड़कर जो है इनके साथ वो कप लगशा है कि दाई लाक परिंशनर हैं जो हमारे साथ हैं धन्यवाद थैंक्यू